तो फ्रेंट जैसे कि आपको पता हुआ कि मैं अभी टेंग का उपर जो है वीडियो बना रहा हूं आपको बता रहा हूं कि टेंग कैसे बनाए जाता है तो जैसे कि देख सकते हैं यह है इसका ड्रॉइंग ठीक है तो पिछली वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो जाके देख लीजिए ठीक है उसमें मैंने आपको बताया हुआ है यह टैंक कैसे बनाना है इसका रिंग कैसे बनाना है बेस प्लेट कैसे बनाना है तो आज फाइनली हम बात करेंगे इसके बारे में कि यह टॉप का जो पा हाइट है यह है 100 ठीक है अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो आपको उतना चल समझ में नहीं आएगा इसलिए आप पिछली वीडियो को देख लें तो आप वो सब कुछ क्लियर हो जाएगा ठीक है तो चलिए देखते हैं कि इसको किस तरीके से बनाना है जो को निकल पार्ट है जो कोन है इसको कैसे बनाना है तो चलिए देखते हैं तो वीडियो स्टाट करने से पहले हमेशा की तेरा बताना चाहता हूं कि चैनल अगर चैनल पे अगर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का इकन को प्रेंस कर दिजिए ताकि हम जब ठेक है और एक कौन का बोटम डाया ठेक है और ठीकनेस आपको पता होना चीए कितना थिकनेस में बन रहा है और कौन का हाइट ठेक है बिल्कुल मैं आपको जो है प्रोसीजर वाइज बताऊंगा तक कि आपको सब कुछ आसानी से समझ में आए तो टॉप कौन का जो टॉप डाया हो है हमारा 50 mm और कौन का बोटम डाया वो है 200 mm और ठीकनेस तो हमारा 1 mm है ठीक है ऐसे 10 mm मैंने उसमें ड्रॉइंग में लिखा है लेकिन मैं भी आपको प्रैक्टिकली जब करके दिखांगा तो चुकि हमारा पेपर 1 mm का है ठीक है तो मैं यहां पर 1 ही पकड़ रहा हूं और उसके बाद हाइट है इसका हमारा 100 ठीक है यहां पर मैं कौन ड्रॉ कर देता हूं ऐसे यहां अपका 200 यहां फिफ्टी और यह इसका हाइट है यहां 100 mm और इसका जो थिकनेस है वो है 1 1 mm होग है तो देखें यहां पर आपको जो है मैं अभी इसका shortcut तरीका जो है बताऊंगा बनाने के लिए जिसके कोई भी बना सकता है कोई बंदा चाहे तो आसानी से बना सकता है लेकिन अगर आप यह चाहते हो कि इसका पूरा डिटेल जो इसका theory होता है ठीक है फॉर्मूलाज के मैं आपको shortcut तरीका बताऊंगा जिससे कोई भी आसानी से बना सके है ठीक है इसमें आपको इतना कल्कुलेशर और लफडा करने के बात नहीं है तो वीडियो ध्यान से देखेंगा और वीडियो को आप लाश्ट तक देखेंगा ठीक है तब यह आपको समझ में आएगा और समझ में आने वाला नहीं आने है ठीक है तो देखेंगा यहाँ पर क्या करना है जब भी कॐ बनाया जाता है तो उसको जो कवी भी जो डाया है उसका ले आउट करते रह Moniraी करते समय ठीक है यह देख सकते हैं 200 हो गया यहां पर मैं सीधा लाइन खीछ लेता हूं ठीक है तो देख सकते हैं 200 का लाइन हो गया हमारा अब क्या करना है नीचे में आपको जो इसका 50 mm का है वो आपको ले आउट करना है तो उसको ले आउट करने के लिए सबसे पहले आपको इसका सेंटर मारना होगा एक विल्कुल मैं आपको step by step procedure के साथ बता होगा ठीक है और यहां पर आपको जो है इसका right angle निकालना है ठीक है तो right angle निकालेंगे तो यह line विल्कुल सीधा हो जाएगा तो अगर आपको पता नहीं कि right angle कैसे निकाला जाता है तो आप video को देख सकते हैं यहां पर आपको एक pop up मिलेगा तो यह कितना है हमारा हंडेड में देख सकते हैं आप यहां पर राइट एंगल काफी यूज कर सकते लेकिन राइट एंगल जो है छोटा अगर है तो ठीक है अगर बड़ा है तो बड़ा के लिए आप राइट एंगल यूज नहीं कर सकते हैं ठीक है क्योंकि राइट एंगल उतना बड़ा तो होता नहीं है, ठीक है उसके बाद आपको क्या करना है, नीचे में भी राइट एंगल में आपको 50 mm का मार देना है, ठीक है तो यह हो गया नीचे का 50 mm, अब आपको क्या करना है, इतना तो आपको समझ में आ गया हुगा लियाउट करना है, एक 200 का और एक 50 mm क ठेक है यहाँ पे right angle निकालना आपको आना चाहिए बस इतना यह और कुछ नहीं उसके बाद आपको क्या कर देना है यह line से यह line आपको मिला देना है ठेक है ऐसे शेम आपको इधर भी ऐसे ही करना है ठीक है यह reference point में मैंने इसको मिला दिया अब क्या अबको divided से आपको एसे घुमादेना है ठीक है तो जैसे कि आप देख शकते हैं मैंने तो डीवाइडर से घुमा दिया है ठीक है तो डीवाइडर कैसे यूज किया जाता है अकर आपको पता नहीं है तो आप जाके वीडियोज देख सकते हैं लिंक आपको यहीं पर मिल जाएगा भी ठीक है बाद में आप आप जो है कॉ ल करेकर देख सकते हैं तैक हूपर का होनी के बाद सेम आपको निचे कर देना है और उसके बाद अब यहां पर थोड़ा सापको जो है ध्यान देना है यहां पर आपको क्या करना है 200 का आपको CF निकालना है मतलब 200 इंटू पाई पाई करेंगे पाई का वैल्यू होता है 3.142 तो इसको जब आप दोनों को multiply करेंगे तो आपका answer आएगा 6 28.4 आ जैंगा इसका answer ठीक है अब इसको क्या करना है कि अब इसको सेंटर लाइन में डिवाइड करना ठीक है मान लिजेए यह आपका CF हो गया ठीक है तो cF को geldi जितना भी आपको सेंटर लाइन में जो है इसको यह करना है बनाना है उतना में आपको डिवाइड कर देना है तो 628 इंटू चलिए मैं 8 कर देता हूं ठीक है 628.4 डिवाइड 8 तो इसका अंसर आ गया 78 mm ठीक है देखे यहां से 78 mm सेट करके और आपको इसमें मार देना है ठीक है इस लाइन का बिलकुल आपको सीधा ले लेना है यहां से यहां प्यारा इसका सेंटर और फिर यही से आपको ले लेना है 78, 78 करके चार जगा इधर और चार जगा उधर मतलब टोटल 8 कि में दो कि तीर और एक यहां प्यारा है चार हो गया और सेम इधर भी लेना है आपको एक दो तीन और एक चार ठीक है ठीक है तो मैंने इसको जो है थोड़ा बढ़ा दिया अब आपको क्या करना है कि इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक आपको ऐसे मिलाना है और यहां पर मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि यह जो मैंने भी आठ सिंटर लाइन में डिवाइट किया तो इसको जो अगर आप ज्यादा रखेंगे तो आपके लिए और भी अच्छा होगा ठीक है आपका जो डाया है वो जो आपको बराबर मिल जाएगा ठीक है क कबार कई तो कम कभी भी आप नहीं राखे कभी आप ज्यादा ही रखें कॉछिजिकर जैसे 12 सोला हो गया तो आपके लिए अच्छा होगा ठीक है तो इसको इस तरीके से मिला देना है इसरे का सेमापको यहां पर एससे मैच करना है dilemm और एक यहां पर ठीक है हुश्च ऑर स चले अब देखते हैं, कटिंग करके और इसको मिला के देखते हैं तो फ्रेंट देख सकते मैंने इसको जो कटिंग कर लिया है, ठीक है अब मैं इसको देखता हूँ, मिला के बंबर आता है नहीं और फ्रेंट्स मैं आपको कुछ जो है इंपोर्टेंट बात अभी बताऊंगा वह एक बार जलू सुन दीजेगा तो चलिए पहले हमें इसको मिला के देखता हूँ तो फ्रेंट्स देख सकते हमारा जो कौन है वह रेडी हो चुक है एक बार मैं आपको चेक भी करके दिखा देता हूं यहां पे ठीक है तो यह देखिए लगभग 50 है महारा है मेरा इधर का ठीक है और इधर का था हमारा 200 तो यह देखिए यहाँ पर आपको क्लियर ली दिख रहा होगा 200 है यह ठीक है तो इस तरीके से आपको बनाना है तो मिल करता आपको समझ में आ गया होगा ठीक है और मैंने बताया था कि आपको कुछ इंपोरेंट बात बता हूँ तो इंपोरेंट बात यह है कि फ्रेंट जब भी आप इस तरीके का अगर कहीं पर जॉब कर रहे हैं इस तरीके अगर आपको जॉब मिला है तो आप जो है डिरेक्ट ऐसा मत बनाने लग जाईए ठीक है पहले तो आप किसी जानकार आदमी से पू भी देखने वाली बात होती है कि यह मसीन रोलिंग मसीन जो होता है उसमें रोल होगा या नहीं तो इसलिए आप जो है चरूर सुपरवाजर या फिर जो भी है उससे जो आप एक बात जरूर इसके बारे में पूछ लेजिए तो आने वाले वीडियो में हम आपको है कि इसका जो फॉर्मूला है और जो इसका ट्यूरी है उसके बारे में यह तो सॉटकर्ट तरीकत था तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग बाय